हेलो दोस्तों, welcome back to PW GyanKosh. दोस्तों अभी एक मूवमेंट लगातार आग की तरह बढ़ता चला जा रहा है, that is 4B। अब इस मूवमेंट में यहां पर सेंटर थीम है वो तो आपको समझ में आ गई होगी कि that is feminism, कि किसी भी तरीके से महिलाओं को मर्दों के द्वारा किए जाने वाले अत्याचार से बचाया जाए। बट यहां पर सवाल यह आता है कि इस तरीके के मूवमेंट लगातार जब चलते चले जाते हैं तो इनका आउटकम कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा कॉन्सिक्वेंशियल हो जाता है, जिसके चलते एक तो यह बड़ा सवाल है कि क्या ह्यूमन रेस की जिसकी बात हम कर सकते हैं उसको कंप्लीट एग्जिस्टेंशियल थ्रेट तो नहीं मिल रहा है ये कहीं पे, क्योंकि कहीं पर भी अगर इस तरीके के मूवमेंट चलते हैं जहां पर महिलाएं इकट्ठा होकर के अपने साथ हो रहे अत्याचार को रोकने के लिए इतना ज्यादा एक्सट्रीम चली जाती हैं और ये कहने लगती हैं कि हमें मेंस की जरूरत ही नहीं है, और उसी पार्ट का एक और एक्सटेंडेड वर्जन आप देख सकते हैं, that is 4B। 4B का अगर सिंपल सी बात मैं करूं तो SouthKorea में जो कोरियन लैंग्वेज चलती है उसमें बाई बोला जाता है, बी, और उसके चार डिफरेंट वर्जन्स को अगर आप देखोगे तो उसका मतलब यह है कि वो चार ऐसे काम हैं उनको बी बोलते हैं, that means हम उसको नहीं करेंगे, नो, बी का मतलब नो होता है। और वो चार क्या-क्या काम है वो मैं आपको सीधा-सीधा बता दूं। नंबर वन, मेंस के साथ में इंटरेक्शन में सबसे पहली चीज आती है कि डेटिंग, हम डेटिंग नहीं करेंगे। नंबर टू, इनके द्वारा यह कहा जाता है कि हम फिर उसके बाद में शादी नहीं करेंगे। नंबर थ्री, इनके द्वारा यह कहा जाता है कि शादी अगर हो गई तो हम बच्चे पैदा नहीं करेंगे। और फिर उसके बाद में एक पॉइंट और भूल गया हूं मैं, that is no sex, that means कोई इंटीमेट रिलेशनशिप हम मेंटेन नहीं रखने वाले हैं। तो कुल मिलाकर के एक कंप्लीट डिस्कार्ड करने का मूवमेंट स्टार्ट हुआ। ये स्टार्ट हुआ था मूवमेंट 2011 के लगभग। इसके पीछे की हम सारी स्टोरी समझेंगे, किस तरीके से ये मूवमेंट आगे बढ़ा, क्या इसका ओरिजिन था, इसकी थीम हमने समझ ली। इन्हीं बातों को आगे बढ़ने से पहले हम समझें, आपको मैं बता दूं PWOnlyIAS की तरफ से UPSC फाउंडेशन कोर्सेज रन कराए जा रहे हैं, जिसमें 2026 के लिए जो एस्पिरेंट्स प्रिपेयर कर रहे हैं वो संकल्प और टाइटन बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं। संकल्प आपको ध्यान होगा English और Hindi में है, जबकि टाइटन English में है। सिमिलरली 2025 के लिए जो लोग टारगेट कर रहे हैं, टारगेट कर रहे हैं वो प्रहार और टाइटन के लिए जा सकते हैं। अगेन वही मीडियम वाला सिस्टम आप समझ लें। फिर फंडामेंटल फीचर्स की बात करें तो देखो इनमें लाइव एंड रिकॉर्डेड क्लासेस मिल रही हैं, सीसेट का आपको कोर्स मिलेगा, इसके अलावा एमसीक्यूज और मेंस को आंसर, क्वेश्चन आंसर राइटिंग होगी और आपको कॉम्प्रिहेंसिव कंटेंट मिलेगा। एडमिशन ऑफर है, ज्वाइन कर सकते हैं आप इसको। तो बात कुछ ऐसी है कि 2011 में एक औरत के साथ में बहुत ही गलत इंसिडेंट देखने को मिला। पब्लिक प्लेस, पब्लिक टॉयलेट, वहां पर वो इंडिविजुअल लड़की जाती है और वहां पर एक बंदा इतना ज्यादा हीनियस, आप कह सकते हो दरिंदगी पे उतर जाता है कि उसने उस लड़की को सेक्सुअल कंडक्ट करने के लिए इंक्रीज करने की कोशिश, एक तीन, एक तरीके से एक, अ, कहीं ना कहीं प्रमोट करने की कोशिश की, बट उस लड़की ने मना कर दिया। और उसके बाद में उस लड़के ने या फिर वो जो दरिंदा था उसने उस लड़की के साथ मारपीट की, जिसके चलते उसकी मौत हो गई। वहां से ये मूवमेंट एक तरीके से पीक पकड़ता है कि वाकई में महिलाओं के साथ में बहुत गलत काम होता है। हर एक समाज में कहीं ना कहीं महिलाओं को दबाने की कोशिश की जाती है। वैसे देखा जाए तो टोटल पॉपुलेशन वर्ल्ड की है, उसमें आपको ज्यादा भी नहीं तो 50-50% का रेशियो मेल एंड फीमेल का दिखेगा अगर हम जनरल बात करें। वैसे हो सकता है थोड़ा 5 10 15% ऊपर हो, या फिर कुछ कंट्रीज ऐसे हैं जहां पर महिलाओं की संख्या बहुत ही ज्यादा कम है, जैसे कि वेस्ट एशियन कंट्रीज, है ना। अब पॉइंट यहां पर यह निकल के आता है कि 50% जनता को आप इग्नोर करके चलते हो, उनको आप अपने पांव की जूती समझते हो, तो वहां पर फिर वो महिलाएं जब समझदारी की तरफ बढ़ती हैं तो इकट्ठा होकर के अपने अधिकारों की बात भी करती हैं। और उन अधिकारों के चलते ही इन्होंने ये डिसाइड किया कि हम मर्दों को बिल्कुल मना करेंगे, हमें कंप्लीट डिस्कार्ड करना है। और उसी के तहत आप देखें बिहॉन नो मैरिज, बिचुलन है ना, हो सकता है साउथ कोरियन लैंग्वेज है ना, नो चाइल्ड बर्थ, इसके अलावा बायोनाई no dating, bisexual that means no sex. अब आप समझ लो कि ये चार इंपॉर्टेंट आप कह सकते हो सोशल इंटरेक्शंस हैं जिनके चलते कहीं ना कहीं ह्यूमन रेस कंटिन्यू करती चली आ रही है हजारों लाखों सालों से। उसको एक बहुत बड़ा चैलेंज देखने को मिल रहा है। बट जैसा कि मैंने आपको बताया केस क्या था कोरिया का, किस तरीके से उस महिला के साथ अत्याचार किया गया, ऐसी परिस्थितियों में यहां पर महिलाओं का इकट्ठा होना, अपने अधिकारों के लिए लड़ना कोई गलत बात नहीं है। सिमिलरली ऐसा ही मूवमेंट पहले भी चला था, हैशटैग मी टू पैरेलली चला था। उसमें क्या था कि ये जो बॉलीवुड, हॉलीवुड और बॉलीवुड मैं पहले बोल गया, पहले हॉलीवुड बोल दूं फिर उसके बाद बॉलीवुड, ये जो मूवी मेकिंग इंडस्ट्री है मूवी वाली है ना, उसमें आपने क्या देखा कि यहां पर महिलाओं को एक तरीके से कास्टिंग काउच करने के लिए कहा जाता है। वैसे मेल्स के साथ भी होती है ये प्रॉब्लम, जिसमें सिंपल सा ये कहा जाता है कि भाई आपको एक्स वाई जेड रोल मिलेगा, बट आपको पहले फेवर करना पड़ेगा, फिजिकल फेवर, और वो चीजें फिर बाद में सेक्सुअल एक्सप्लॉइटेशन का कारण बनती है। जहां पर लोग रोल मॉडल्स को या फिर जो ये मूवीज बनती हैं उनके अंदर जो चेहरे दिखते हैं उनको रोल मॉडल मान करके आगे बढ़ते हैं, पर उनकी पीछे की काली सच्चाई है उसको कोई नहीं जानता, तब बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है। और उसी को एक्सपोज करने के लिए hashtag me too movement start हुआ था। हमारे देश में भी कई केसेस इससे रिलेटेड हाईलाइट हुए थे, ठीक। अब आप क्या देखते हैं कि महिलाओं के साथ में इतनी प्रॉब्लम्स होती है, उनके अंदर आप क्या-क्या चीजों पर नोटिस करते हैं? उनके साथ में स्टॉकिंग हो रही है, उनको ट्रोल किया जा रहा है, कुछ भी बोल दिया तो उनके पीछे पड़ गए, बहुत बुरे तरीके से उनको एक्सप्लॉइट करने की कोशिश की जा रही है। जितना ज्यादा सोशल मीडिया का एक्सपेंशन हो रहा है उतना ही ज्यादा नो डाउट इस मूवमेंट में आप देखो कि 4B movement जो कि SouthKorea से स्टार्ट हुआ था और आज जब से डोनाल्ड ट्रंप की जीत हुई है अमेरिका में, तब से लगातार अमेरिका में इसकी बातें उठ रही हैं, क्योंकि हमें पता है डोनाल्ड ट्रंप कंजर्वेटिव है।
वो कहीं ना कहीं प्रो बेसिक्स अप्रोच रखते हैं कि हाँ भाई कुछ भी चेंज नहीं होना चाहिए, मोर और लेस जो स्टेबिलिटी है वो तभी मेंटेन रहेगी जब हम जिस तरीके से चलते आ रहे हैं वैसे चलते जाएं। बट वो कंजर्वेटिव अप्रोच के चलते आप क्या देखते हैं कि अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट ने, आपको पता ना रॉय वाला वो केस आया था, उसमें क्या बोला था कि अबॉर्शन किसी का अधिकार नहीं है, आप किसी लाइफ को खत्म नहीं कर सकते। तो भी बहुत ज़्यादा इससे के खिलाफ में आप देखते हो कि मूवमेंट स्टार्ट होता है। बट पॉइंट यहां पर यह निकल के आता है कि एक तरफ तो हम ये नोटिस कर रहे हैं कि महिलाओं के साथ बहुत ज़्यादा गलत हो रहा है, बट वहीं दूसरी तरफ अमेरिका में आज तक हम बोलते हैं ना, आपने भी सुना होगा कि अमेरिकन सोसाइटी बहुत ज़्यादा लिबरल है। बट आप एक चीज़ सोचिए कि 235 सालों की हिस्ट्री से ज़्यादा हो चुकी है, 235 से ज़्यादा सालों की यूएसए की हिस्ट्री, इंडिपेंडेंट यूएसए की हिस्ट्री। आप बताइए एक भी प्रेसिडेंट फीमेल क्यों नहीं बन पाई? और ये जो डोनाल्ड ट्रंप है, इन्होंने दोनों टर्म्स में किसको हराया है? मैं खुद बता रहा हूं, मेरे खुद के दोनों इलेक्शंस अच्छे से ऑब्जर्व किए हुए हैं। आप देखेंगे एक तो हिलरी क्लिंटन को हराया था 2016-17 वाले चुनाव में, और अभी हरा दिया कमला हैरिस को। नो डाउट कमला हैरिस एक वीक कैंडिडेट थी, बट हिलरी क्लिंटन तो बहुत ज्यादा स्ट्रांग थी, उनको भी इन्होंने हरा दिया। तो एक तरफ तो अमेरिका में इस तरीके के रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट स्टार्ट होते हैं, है ना, और वहीं पर महिलाओं को इतना ज्यादा एक तरीके से लीड रोल प्ले करने का मौका ही नहीं मिलता। और अभी रिसेंटली ये जो इलेक्शन कंक्लूड हो जाएंगे, अभी आपको पता है 6 जनवरी को फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। वैसे तो क्लियर है कि डोनाल्ड ट्रंप विक्टर हो चुके हैं, बट आप क्या देखते हैं कि यहां पर डोनाल्ड ट्रंप के जो वोटर्स हैं उनके अंदर महिलाओं का रेशियो देखोगे ना, तो जो वाइट महिलाएं हैं ना, उनके द्वारा जितने वोटर्स हैं उसमें 50% से ज्यादा ने डोनाल्ड ट्रंप को वोट दिया है। अब आप यहां पर एक कॉन्ट्राडिक्शन नोटिस करेंगे कि एक तरफ तो डोनाल्ड ट्रंप के लिए आप ये कहते हैं कि भाई ये बहुत ज्यादा कंजर्वेटिव है, महिलाओं के लिए बिल्कुल भी ठीक अप्रोच नहीं रखते, इवन सुप्रीम कोर्ट या फिर जो अमेरिकन जुडिशरी है वहां पर अपॉइंटमेंट्स भी कंजर्वेटिव लोगों की हो रही है, तो ऐसी परिस्थितियों में डोनाल्ड ट्रंप के अगेंस्ट में आना चाहिए इन महिलाओं को। वहीं पर कमला हैरिस जैसी लीडर को जिताना चाहिए था, बट यहां पर डोनाल्ड ट्रंप को जिता दिया। और एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज आती है, मैं आपको बता दूं, ये हैशटैग मीटू वाला मैं आपको कॉन्सेप्ट ऑलरेडी बता चुका हूं, बट एक पॉइंट मैं हाईलाइट करना चाहूंगा कि जब कभी भी महिलाओं के बीच में कॉन्ट्राडिक्शन आता है, आप नोटिस करिएगा, हो सकता है मैं गलत हूं, आप मुझे कमेंट करके करेक्ट कर देना या फिर अपना ओपिनियन जरूर देना, कि जब दो महिलाएं एक पावर के लिए लड़ती हैं तो वो एक दूसरे को काटने के लिए तैयार हो जाती हैं। या फिर आप देख सकते हैं कि हमारी सोसाइटी, इंडियन सोसाइटी में आप नोटिस करो कि घर के अंदर जब कभी भी दो महिलाएं साथ में बैठती हैं तो उनके बीच में कितनी तूतू मैमू चलती रहती है, चाहे फिर वो माँ बेटी ही क्यों ना हो। आजकल थोड़ा सा कम केस देखने को मिल रहा है, बट स्टिल अगर देखा जाए तो सास बहू हो, देवरानी जेठानी हो, कुछ भी हो, इस तरीके के रिलेशनशिप के अंदर महिलाएं एक दूसरे के अगेंस्ट में कॉन्ट्राडिक्ट करने लग जाती हैं। और एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ ये निकल के आती है, जब कभी भी फेमिनिज्म और इनकी बात आती है तो उसके खिलाफ में कि चलो आपने शादी नहीं की, फिर बोला जाता है कि आप ये बताओ फिर एक्सटिंक्शन का कारण बन जाओगे आप सोसाइटी का। तो जो आ, कहते हैं ना फार एक्सट्रीमिस्ट फेमिनिस्ट हैं, उनके द्वारा एक पॉइंट कहा जाता है कि भाई आजकल आईवीएफ का सिस्टम है तो ऐसे में हम आर्टिफिशियल कंसीव कर लेंगे बच्चा। बट पॉइंट ये निकल के आता है कि बच्चा अगर वाई क्रोमोसोम के साथ में मिक्स हो गया, इसका मतलब क्या होगा, आपकी भी फिर बेटा हो जाएगा। और आप खुद देखिए कि अगर आपके बेटा हो गया तो क्या आप फेमिनिज्म को कंटिन्यू करोगे? तो वहां पर एक और सवाल आता है। आप खुद देखो कि बहू जो है वो बेटे को किस तरीके से ट्रीट करती है, उस चीज को लेकर के मां के बड़े अजीबोगरीब एक्शंस आते हैं, तो वो महिला वहां पर कैसे मैनेज करेगी? ये कई चैलेंजेस हैं। और वैसे आज तक देखा जाए तो ऐसे hashtag me too 4B movement ये कई चल चुके हैं। बट अगेन महिलाओं के साथ में गलत होता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। बट आजकल के ज़माने में जिस तरीके से महिलाओं के द्वारा पुरुषों के साथ में भी गलत किया जा रहा है, ये भी कोई छुपी हुई बात नहीं है। डॉवरी से रिलेटेड केसेस हैं, वाकई में ये बहुत गलत सिस्टम है जिसके चलते आप दहेज लेते हैं। बट पॉइंट ये निकल के आता है कि क्या महिलाएं पुरुषों का एक्सप्लोइटेशन नहीं करती? आज के ज़माने में बहुत सारे केसेस आ रहे हैं, इस वजह से डॉवरी से रिलेटेड केसेस को जुडिशरी या पुलिस भी जल्दी से ट्रीट टैकल करने से बचती हैं कि पता नहीं कि ये लड़की या औरत जो है कहीं सरफिरी तो नहीं है, पता पड़े कि इनोसेंट लोगों को फंसा दे। ये एकदम सिंपल सी बात बता रहा हूं मैं आपको। सिमिलरली अबॉर्शन को लेकर के भी बहुत सारे माहौल बनते रहते हैं कि हाँ भाई अबॉर्शन एक ह्यूमन राइट है और एक लेडी को अपनी बॉडी पे पूरा अधिकार है, बट वहां पर उस पेट में जो बच्चा है उस बच्चे के भी तो अधिकार बन जाते हैं ना। तो यहां पर एक कॉन्ट्राडिक्शन निकल के आती है। तो अलग अलग देशों के अंदर अंदर अलग अलग रूल रेगुलेशन है। हमारे यहाँ पर भी अबॉर्शन अलाउड है, बट एक लिमिट तक कि हाँ भाई प्रेगनेंसी इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, इससे एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कितने टाइम पीरियड तक अबॉर्शन हमारे यहाँ करा सकते हैं। उससे ज़्यादा कि अगर आप कह सकते हो कि एम्ब्रायो की एज हो गई या उम्र हो गई तो आप फिर नहीं करा सकते हो, ख़त्म, राइट। इसी तरीके से महिलाओं के साथ में जो कुछ भी ऑनलाइन हो रहा है आजकल वो हम देख ही रहे हैं। बट अगेन आज के टाइम पर महिलाओं के द्वारा भी बहुत कुछ गलत किया जा रहा है, उसका कौन लेगा भाई हिसाब किताब? तो ये भी एक बड़ा सवाल आ रहा है। बट पॉइंट मैं यहां पर ये नहीं कहना चाह रहा कि सोसाइटी को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दो, मैन एंड वुमेन, नहीं, ये एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं। मैन को समझना होगा कि वो महिलाओं की इज्जत करे, महिलाओं को ये समझना होगा कि आदमी पुरुष जो है वो कहीं ना कहीं बाहर जाके स्ट्रगल करके आ रहा था, उनके साथ सेटल करे। तो एक तरीके से एक कहावत आती है कि भाई मही एक रिलेशनशिप में पुरुष और महिला दोनों एक गाड़ी के दो पहिए हैं, दोनों साथ साथ चलेंगे तब गाड़ी चलेगी, एक टायर भी गड़बड़ हुआ तो गाड़ी उलट जाएगी। तो वो वाला सीन है यहाँ पे। अब देखो हमारे यहाँ पर रेप के इंसिडेंट्स बहुत ज़्यादा हैं, ये तो वो डेटा है जो कि एनसीआरबी के पास में रिकॉर्डेड है। सोचो कितने ज़्यादा अनरिपोर्टेड केसेस हैं जो फैमिलीज के अंदर ही हो जाते हैं।
राइट। कई केसेस देखने को मिलते हैं। फिर जब बड़े हो जाते हैं बच्चे तब वो बताते हैं कि हमारे साथ ये गलत हुआ था, एक्स वाई जेड रिलेटिव ने हमारे साथ किया था। अच्छा, आजकल तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि यहाँ पर केवल महिलाओं के साथ ही नहीं है प्रॉब्लम, छोटे बच्चों के साथ भी। आपको पता है चाइल्ड, अ, कितना सेक्सुअल अब्यूज़ हो रहा है, ठीक है, उसको रोकने के लिए बहुत भरसक कोशिशें की जा रही हैं, बट अगेन हमें कहीं ना कहीं इन चीज़ों में अलर्ट रहना होगा। अब आप देखो कि 18 साल से कम उम्र के बच्चों के साथ में भी प्रॉब्लम हो रही है, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं हमारे सोसाइटी की एक रियलिटी को एक्सपोज भी करती हैं और इंटरनेशनल लेवल पे भी हमें दिखाई पड़ता है कि महिलाओं के साथ जो गलत हो रहा है उसके लिए वो इकट्ठा होकर लड़ना चाहती हैं। बट एक तो यार सवाल बनता ही है कि ये मोमेंट्स इतना ज़्यादा ऑनलाइन ही क्यों रहते हैं? क्योंकि कहीं ना कहीं एक कहते ना कि कंफर्ट जोन में रहना इंसान को पसंद है, वो कंफर्ट जोन से थोड़ा बाहर निकल करके अगर काम किया जाए तो समाज में वाकई में बदलाव लाए जा सकते हैं, और आ भी रहे हैं, ऐसा भी हम नहीं कह सकते कि बिल्कुल ही नहीं आ रहे, राइट। अमेरिका की बात करें तो डोनाल्ड ट्रंप के आने के बाद में अभी जो एक वोक कल्चर चल रहा था उसके लिए बड़ा चैलेंज हो चुका है। वोक कल्चर का मतलब हो गया कि एग्जिस्टिंग जो कुछ भी है उसको बिल्कुल चैलेंज कर दो, ठीक है। महिला पुरुष का जो रिश्ता है उसके अंदर बिल्कुल एक्सट्रीम जाकर के खत्म करो, अपने अधिकारों के लिए आप सब कुछ कर डालो जो चाहे एक्सेप्टेबल ही ना हो, राइट। इसी तरीके से आप रिफॉर्म के नाम पर बहुत कुछ उल्टे सीधे काम करना स्टार्ट कर देते हो, वो फिर बाद में लॉन्ग टर्म में प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है। तो ऐसे में डोनाल्ड ट्रंप बना वो वोक कल्चर के बिल्कुल अगेंस्ट में है और इसी वजह से ये कहीं ना कहीं 4B Movement जो कि SouthKorea से स्टार्ट हुआ था आज अमेरिका में तूल पकड़ रहा है। बट अगेन मैं बता दूं, ये अगर ऑनलाइन रहेगा तो इसके लिमिटेशंस है, इसको कहीं ना कहीं जमीन पर उतारने की जरूरत है, राइट। तो इस तरीके से ये एक अपने आप में इंपॉर्टेंट आर्टिकल था जो हमें देखना था। मैंने आपसे एक सवाल पूछा है कि हमारे यहाँ पर अबॉर्शन की जो एक टाइम लिमिट है वो कितनी है, आप मुझे बताइए, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही था। Thank you very much for watching this video.